सब्सक्राइब कर दो हमारे डिट्यूब चैनल जीप पी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नमस्का दोस्तो आज भी का हमारे अपके उटेशन जीप एडेस्ट में वापस स्वाकत है तो दोस्तो कल जो हमारे पी एम है वो लाइव आएगि और बताएगे कि लॉग ड़ाना चाहिए रहे और कहा बढ़ाना चाहिए कहां पर ओफिशिल वर्क हो सकता है कहां पर नहीं होगा मतलब जो भी lockdown में छूट की बाते होगी जो भी important important बाते होगी वो कल live session में के बताएगे तो कई सारी news channel पर ये news आ रही है और कई सारी news website पर भी news आ रही है कि कल के live session के जो copy checking के उपर भी बात हो सकती है तो guys इसी बारे में आज मैं वीडियो में discuss करूँगा इस वीडियो में जो भी discuss करूँगो पूरा factfully ना officially है बट जो news आ रही है मैं उसके बारे मैं आप सभी बता रहा हूँ तो दोस्तो बिना time waste की वीडियो को start करते है और guys वीडियो start करें मैं आप सभी को एक app के बारे में बताना चूँँगा जो आपकी online study में बहुत ज़्यादा help करेगा दोस्तो आशकर स्कूल college coaching सब्बंद है और आपको हो जाए पढ़ाई में गदाब के dot clear करने वाला कोई नहीं है तो कोई बात नहीं dot net app है ना क्योंकि dot net में आपके सभी math, physics, chemistry और bio के dots का होगा सफाया बस आपको अपने question की photo को click करना है उसे अच्छी तरीके से crop करना है और dot net app पर भेज़ जेना है तो अंत ही आपको 2-3 second में उसका video solution मिल जाएगा वो भी class 6 से लेकर 12 need, i.i.j.mains और advanced तक के level तक का dots का solution मिलेगा वो भी एकदम free तो description में दी गए link पर जाए जो future के अंदर उनको exam दे रहें उनमें बहुत जाएजाजा problem हो रही है जितना delay copy checking में होगा उतना ही delay उनके result में होगा उसको ध्यान में रखते हुए कल PM जो अपना live session करेगे उसमें तो मेरे को लगता नहीं वो copy checking के बारे में discuss करेगे वो जो main main मुद्ध है जैसे farming होगे वो सारे मुद्धों पर बात करेगे copy checking में live तो बात नहीं करेगे लेकिन जो एक PDF फाइल आएगी जिसके अंदर सारे rules होगे उनके अंदर जरू copy checking को discuss किया जा सकता है जो study का department है HRD ministry है उतनोंने भी साफ सब काये कि बड़ा action लिया जाए copy checking के उपर copy checking जल्दी जल्दी स्टार्ट करनी जरूरी है क्योंकि जितना delay copy checking में उतना delay result के अंदर उतना delay दूसरे exam में होगा इंडिया में problem है लेकिन इस problem को अपनों को लड़ना खुद कोई पढ़ेगा इसका permanent solution यह नहीं कि safety करनी पड़ेगी और safety के साथ में थोड़ा अपनों को जागरू को कर copy checking मतलब जो अपने day to day routine वार वरकर को थोड़ा थोड़ा start करना पड़ेगा वरना आगे future के नहीं बहुत ज़्यादा problem हो जाएगी guys देखो यह तो possible नहीं कि जितना पहले speed से copy checking होया करती है उतनी speed से copy checking होई या फिर उतना manpower को यूज किया दे लेकिन यह है कि पहले 50 copies check होती होगी एक दिन के अंदर तो यह हो सकता है कि अब 20 copies या 10 copies check हो लेकिन दीरे-दीरे करके copy checking स्टार्ट करनी जरूरी है देखो क्या अपने जो minister को क्या decision लेते है जो head क्या decision लेते है वो कल अपनों को 10am पता लग जाएगा जैसे कोई update आएगा तो मैं जरूरी वीडियो बना दूँगा बाकि अभी एक news viral हो रही थी बहुत से कॉल करके कोशन पूछ रहे थे इसकलिए मैंने वीडियो बनानी जरूरी समझी अगर आपको मारी वीडियो में जो बाते का यह सही लगी है तो प्लीज वीडियो लाइक करना और फैंस से शेयर करना जिसे उनको बात पता लग सके अगर आपको कोई भी confusion तो comment